विनोद जी, आप कैसे देखते हैं आज की मीटिंग को? दूसरा, Kharge का नाम चलाने का प्रयोजन क्या हो सकता है, उसका एजेंडा क्या हो सकता है, और क्या ये कांग्रेस के लिए अच्छा ही है कि नाम भी आ रहा है तो कांग्रेस की तरफ से आ रहा है, और शायद कांग्रेस के अंदर भी एक तरह से ये सर्वानुमति बन रही होगी कि Kharge साहब ज्यादा बेटर कैंडिडेट हैं, राहुल गांधी की जो स्वीकार्यता है विपक्षी दलों में अभी उतनी ना हो, Kharge का नाम ही आगे बढ़ा, अब बढ़ रहा है तो अच्छी बात। जी
मैं थोड़ी सी भूमिका बना लूं क्योंकि बहुत से पैनलिस्ट ने कुछ दूसरी तर्ज पे बात की है।
जी जी जी।
देखिए, हम जब जवान होते थे और क्रिकेट बहुत खेलते थे हम लोग, तो जब हमारी टीम खेल रही होती थी और हम बैट्समैन नहीं थे, हम बाहर बैठे होते थे, तो हम ये कहते थे अरे इसको इससे ऐसे लगाना चाहिए था, ऐसे लगाना चाहिए था, ऐसे खेलना चाहिए था। बड़ा आसान है भाई, बाहर बैठ के बताना कि अट्ठाईस पार्टीज को एक राय बनाकर, एक मत बनाकर उनके साथ कैसे किसी एग्रीमेंट पे पहुंचना है। हम लोग ये मान के चलते हैं कि पिछले दो महीनों में कोई बातचीत नहीं हुई इनकी। क्या हमेशा बातचीत पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में फॉर्म, फॉर्मल फॉर्मेट में होती है, इनफॉर्मल बातचीत नहीं होती क्या? अगर हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं है तो हम क्यों अपने आप को अनभिज्ञ बन के दिखा रहे हैं? ये जो आज बात हुई है वो मॉडल है, टेम्पलेट है कि जिस स्टेट में जो कॉन्स्टिट्यूएंट बड़ी पार्टी है वो वहां पर लीडिंग रोल लेगी। ये अब नहीं, ये उन्नीस से पहले शरद पवार ने, मैंने इसको एक इंटरव्यू किया था बड़ा डिटेल, उसमें उन्होंने कहा था कि तरीका यही है, यही टेम्पलेट है कि जो पार्टी बड़ी पार्टी है स्टेट लेवल पे, वहां प्रधान भूमिका वही पार्टी निभाएगी, क्योंकि उसी पार्टी को दूसरी पार्टीज को स्पेस देनी है। यूपी में अखिलेश ने देनी है सबको स्पेस, कांग्रेस मिला के देनी है, ममता जी को वेस्ट बंगाल में देनी है, स्टालिन साहब को तमिलनाडु में देनी है, कई जगह ऐसी है जहां कांग्रेस को देनी है। कांग्रेस हार गई है तीन स्टेट्स में, लेकिन क्या वहां समीकरण बदल गया? कांग्रेस वर्सेस बीजेपी है ना वहां पर आज भी।
और हारने के बावजूद भी ये कहा जा रहा है कि कांग्रेस को इतने वोट मिले, उसको उतने वोट मिले। उन बातों पे मैं ज्यादा तवज्जो नहीं देता हूं, लेकिन वो वो जो आंकड़े होते हैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को हताशित हतोत्साहित होने से बचाते हैं। मेरी हिंदी थोड़ी सी कमजोर है, माफी चाहता हूं। उसको हतोत्साहित होने से बचाते हैं, डिसहार्टन होने से बचाते हैं।
हतोत्साहित होने से बचाते हैं। जी,
ये जो टेम्पलेट है यही मॉडल है और इसी मॉडल पे काम होगा। अब आप मुझे बताइए, कांग्रेस का क्या परसेंटेज ऑफ वोट है उत्तर प्रदेश में? डेढ़ या दो परसेंट,
मुश्किल से तीन परसेंट, तीन पर ढाई से तीन परसेंट।
चलो ढाई से तीन ही सही, तो उसकी बिना पे कितनी सीटें मांग लेगी यू पी में अखिलेश से कांग्रेस?
जी
और कांग्रेस का क्या वोट, अखिलेश का क्या वोट परसेंटेज है मध्य प्रदेश में? वो अलग से अलग से लड़ा था इलेक्शन, कितनी सीट मांग लेगा? देखिए, हम लोग जो विपक्ष कोशिश कर रहा है उसको डाउनग्रेड ना करें, उसको अंडर एस्टिमेट ना करें। अगर ये लोग चार सौ सीट पे डायरेक्ट कॉन्टेस्ट, डॉक्टर साहब आपको मैं कई बार आपके शो पे बोल चुका हूं कि ये दे देते हैं चार सौ सीट पे और वो संभव है। It is within the reach of these parties. पचास से ज्यादा सीट मैं अलग रख रहा हूं जहां फ्रेंडली कंटेस्ट हो जाएंगे, मैं समझता हूं वो भी नहीं होंगे। अब ये Kharge का नाम सिर्फ ममता बनर्जी ने नहीं उछाला, Kharge का नाम का अनुमोदन अरविंद केजरीवाल ने भी किया। क्या वो भी दलित वोट की तलाश में ममता की तरह होगा? जरूर। लेकिन ये जो पार्टीज थी, ये जो पार्टीज थी, ये प्रमुख रूप से ट्रबल मेकर मानी जाती थी कि इनकी एम्बिशन को रिस्ट्रेन करना मुश्किल है और इनकी एम्बिशन के साथ कांग्रेस को अपनी एम्बिशन का तालमेल बनाना मुश्किल है। लेकिन आज के दिन वो जो है एक बड़ी पहल हुई। क्या आप समझते हैं ये बिना बातचीत के हो गई? क्या Kharge का नाम बिना पूछे उछाल दिया गया ममता बनर्जी के द्वारा, और उसमें कम से कम दस बारह लोगों ने उसका समर्थन किया? देखिए, बात यह है कि कांग्रेस पार्टी आज के दिन ये बात स्थापित हो गई कि कांग्रेस पार्टी जो पहिया होता है उसके केंद्र पे कांग्रेस पार्टी है, बाकी स्पोक्स है।
जी।
और वो वो पहिया चलेगा। और मेरा ये मानना है कि ये जो आज के दिन एकजुटता हुई है, इसका पूरा पूरा क्रेडिट अगर हम मोदी जी और बीजेपी को नहीं देंगे तो हम उनके साथ इंसाफ नहीं करेंगे। मैं उनके साथ इंसाफ करना चाहता हूं, बीजेपी के से और मोदी जी के साथ, कि उन्होंने बावजूद ये दावा करते हुए कि हम इलेक्शन जीत चुके हैं ऑलरेडी, उन्होंने इस देश को एक ऑल्टरनेटिव ऑफर किया है बीजेपी और मोदी जी ने। ये जो डेढ़ सौ के करीब एमपीज निष्कासित किए हैं, ये जो अलायंस ऑफ सर्वाइवल है, इस निष्कासन ने उनके सर्वाइवल इंस्टिंक्ट को मजबूत किया है। और जब बाढ़ में पशु फंस जाते हैं ना, तो एक ही तख्ते पे जो एक दूसरे को लंच और डिनर बनाने के चक्कर में रहते हैं, वो भी इकट्ठे बैठे रहते हैं। This is human psychology and politics is not far remove from human psychology. तो मेरा यह मानना है कि हमको उनको चांस देना चाहिए। ये बात भी सच है कि मेरी उनमें जो आस्था मैं दिखा रहा हूं, मेरी बातों से आपको नजर आ रही है, मेरी आस्था लोकतंत्र में है, और जिसके चलते मैं थोड़ा शॉक्ड हूं कि जो मैंने देखा है, और मैं समझता हूं ये तो सतीश को भी शौक होना चाहिए, और डॉक्टर साहब हमारे साथ प्रोफेसर साहब ज्वाइन किए उनको उनको भी, और विवेक जी को भी, और तुमको भी, डॉक्टर साहब आपको भी, कि ये जो प्रकरण है जो दिख रहा है वो ठीक नहीं है। और मेरी दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूं आपको कि इनको जो नया अलायंस बना है उनको एक काम तुरंत करना चाहिए, और उसमें उनको इनको उनको एमुलेट करना चाहिए बीजेपी को, कि जिस तरह से बीजेपी करती है उस तरह से उनको करना चाहिए कि अगर मैं, आप, सतीश और विवेक जी और डॉक्टर रविकांत कैमरे लेके पहुंच जाएं कि सबके सामने आके अलग अलग बयान देना ना शुरू करें। जब मीटिंग हो गई है, दो लोग नियुक्त करें, वो आपको वो बताएंगे कि क्या चीज, उनको ब्रीफ करें कि क्या बताना और क्या नहीं बताना।
जी विनोद जी, अभी आपने कहा कि अभी आपने कहा कि Kharge Kharge का नाम सहमति से लिया गया होगा, तो क्या ये मतलब एक योजनाबद्ध तरीके से ये नाम आगे बढ़ाया गया है, एक मैसेज कन्वे करने के लिए?
क्योंकि अगर मैं मेरा डॉक्टर साहब आप तो जानते हैं ट्रायल बलून भी होता है ना, नाम अभी पक्का नहीं है, लेकिन पब्लिक डिस्कोर्स में आ गया है। आ गया कि नहीं?
हम्म हम्म बिल्कुल।
पब्लिक पब्लिक डिस्कोर्स में आ गया। अगर पब्लिक डिस्कोर्स में नाम आ गया है कि ये जो गठबंधन है, इसके जो साथी हैं, कांग्रेस के जो साथी हैं इस गठबंधन में, वो एक दलित, जो कांग्रेस का दलित है, उसको प्रधानमंत्री बतौर प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं। ये कोई छोटी बात है क्या? जिस देश में किसी एक महिला को, आदरणीय महिला को राष्ट्रपति बनाकर ट्राइबल वोट्स को रुझाने की कोशिश होती है, क्या उस देश में ये नाम फ्लोट करके दलित वोट को रुझाने की कोशिश नहीं हो सकती है? हो सकती है ना।
जी।
तो आज की जो मीटिंग हुई उसमें मेरा निष्कर्ष यह है, well begun is half done.
जी।
ये अच्छी शुरुआत है। किसी एक आदमी ने, जो कि सब कई लोग कैमरे पे बोले, किसी ने Kharge साहब के नाम की बात नहीं की, सिर्फ स्टालिन के एक एम पी ने की कि Kharge साहब का नाम हुआ था, डिस्कस हुआ था और कई लोगों ने उसका समर्थन किया, लेकिन Kharge साहब ने कहा कि मैं इस मामले में नहीं पड़ूंगा, अगर जब इलेक्शन हो जाएंगे उसके बाद ये फैसला होगा कि कौन क्या बनेगा, वरना बिना इलेक्शन के और बिना आंकड़ों के, मैं किसी को चोर नहीं बता रहा हूं कि गांव बस गया, गांव बसा नहीं और चोर पहले आ गए, ऐसा नहीं होना चाहिए राजनीति में, ऐसा कोई दिखाता नहीं है।
जी बिल्कुल।
लेकिन ये काम होना था इस तरीके से हो भी गया है कि आपने पब्लिक डिस्कोर्स में अपना नैरेटिव, जो india alliance का नैरेटिव है सतीश, वो शुरू हो गया आज।
जी। जी।
अब आप उसको, उसकी आ, उसकी ऑथरशिप आप ममता बनर्जी को दे दो, केजरीवाल को दे दो, कांग्रेस को दे दो, लेकिन मैं इसकी ऑथरशिप आदरणीय मोदी जी और बीजेपी को देता हूं, क्योंकि उनके बिना ये काम नहीं हो सकता था।
सचिन। जी।
उनकी जो तत्परता है कि डिसिप्लिन बना के रखना है पार्लियामेंट में, उसके बिना ये काम हो नहीं सकता था।
जी।
satya hindi का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।